हेलो दोस्तों, यदि आप road, highway, expressway, flyover, underpass में काम करते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। यदि आप नहीं भी काम करते हैं, काम करना चाहते हैं, एक आम आदमी है, तो भी आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर क्या होते हैं, कितने टाइप के ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर होते हैं। और ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर तो बात की बात है, सबसे पहले आपको समझ में आना चाहिए कि इंटरसेक्शन क्या होता है, कितने टाइप के इंटरसेक्शन होते हैं। और आपके दिमाग में हमेशा ये कंफ्यूजन रहती है कि सर ब्रिज और फ्लाईओवर में क्या डिफरेंस होता है, हम किसी फ्लाईओवर अंडरपास को ब्रिज बोल सकते हैं, अरे सर ये सब यहाँ पे कैसे आ गया, अरे भाई गंगाधर ही शक्तिमान है, आपको नहीं पता है। अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो यकीन मानिए मैं आपको ये चीज भी आज की वीडियो में क्लियर कर दूंगा कि जो आपके ब्रिजेस होते हैं, फ्लाईओवर होते हैं, अंडरपास होते हैं, उनमें क्या डिफरेंस होता है। आप किसी फ्लाईओवर को, अंडरपास को ब्रिज बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं, बस इसके लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। तो दोस्तों बस आप अपनी कुर्सी की पेटी को बांध लीजिए और अपने दिमाग को फोकस कर लीजिए। मैं आ रहा हूं, अरे मैं कौन, अरे आपका कॉर्पोरेट ट्रेनर संदीप सिंह। तो बस आप बने रहिए हमारे साथ और हम करते हैं आपके लिए ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर की बात। दोस्तों ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर को समझने के लिए सबसे पहले आपको इंटरसेक्शन की समझ होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि इंटरसेक्शन होता क्या है। बहुत आसान भाषा में आपको समझा देता हूं कि जब दो या फिर दो से ज़्यादा रोड आपस में जिस पॉइंट पे आके क्रॉस होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरसेक्शन। अब होता क्या है कि आपका एक रोड इस साइड से आ रहा है, दूसरा रोड इस साइड से आ रहा है, तो ये जिस पॉइंट पे मिल रही है तो उसको हम क्या बोल रहे हैं, इंटरसेक्शन बोल रहे हैं। अब इंटरसेक्शन कितने टाइप का होता है ये चीज आपने कॉलेज टाइम में पढ़ी होगी, लेकिन आपके दिमाग से निकल गई है। आज मैं फिर आपको वापस वो चीज आपके दिमाग से निकाल के लाता हूं। अब इंटरसेक्शन कितने टाइप का होता है, तो दो टाइप का इंटरसेक्शन होता है। पहला होता है इंटरसेक्शन एट सेम ग्रेड, क्या होता है, इंटरसेक्शन एट सेम ग्रेड, और दूसरा क्या होता है, ग्रेड सेपरेटेड इंटरसेक्शन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपका इंटरसेक्शन एट सेम ग्रेड क्या होता है। जब आपका ट्रैफिक एक सेम ग्रेडियंट पे यानी सेम लेवल पे फ्लो हो रहा होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरसेक्शन एट सेम ग्रेड। अब आप इसको इस तरह से देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे कोई आपका रोड आ रहा है, अरे क्या कर रहे हैं आप लोग, इधर देखिए ना, एक रोड आपका कोई इस साइड से आ रहा है और एक रोड आपका कोई इस साइड से आ रहा है, तो दोनों का ट्रैफिक है वो सेम लेवल पे आपका फ्लो हो रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इंटरसेक्शन एट सेम ग्रेड। अब आप बोलेंगे सर कि एक रोड यहां से आ रहा है तो इस पे जो ट्रैफिक फ्लो हो रहा होगा, एक रोड यहां से आ रहा है, इस पे जो ट्रैफिक फ्लो हो रहा है, दोनों आपस में भिड़ जाएंगे तो रायता फैल जाएगा। अरे ऐसा नहीं होता है, हम इंजीनियर हैं, हमने इसका भी जुगाड़ कर रखा है। तो होता क्या, आप लोगों ने देखा होगा, बहुत कॉमन चीज़ है, आपने अपने सिटीज़ में, टाउन्स में देखा होगा, हर जगह बहुत कॉमन होता है कि जब दो रोड या फिर दो से ज़्यादा रोड आपस में आके मिलती है तो हम लोग वहाँ पर क्या बना देते हैं, चौराहा बना देते हैं, वहाँ पे हम रोटरी बना देते हैं, या फिर वहाँ पे आपका लाल पीली हरी बत्ती लगा दी जाती है, पूरा ट्रैफिक सिग्नल सिस्टम डिजाइन कर दिया जाता है ताकि किसी भी तरह का आपका वहाँ पे कॉलिजन ना हो। लेकिन उस केस में क्या होता है, आपका टाइम बर्बाद हो रहा होता है। आप देखेंगे एक रोड आपकी यहाँ से आ रही है, एक रोड यहाँ पे आ रही है, तो बीच में हमने चौराहा बना दिया है, रोटरी बना दी है, चारों साइड हमने लाल पीली हरी बत्ती लगा दी है, और इसके साथ साथ वहाँ पे आपको एक ट्रैफिक पुलिस भी बिठानी होती है, तो उसमें अलग खर्चा जा रहा होता है और आपका टाइम अलग पास हो रहा होता है। आप सोचिए कि आपको इमरजेंसी में कहीं जाना है, अरे भाई इमरजेंसी में भी नहीं जाना है, सुबह ऑफिस जाने के लिए लेट हो रहे हैं, अब पत्थर की लाल बत्ती हो गई है, अब आपको वहाँ पर रुकना पड़ रहा है, फालतू का जाम लग रहा है। तो ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम होती हैं आपकी इंटरसेक्शन एट सेम ग्रेड पे। तो ये सारी चीज़ें आपको नॉर्मल शहरों में देखने को मिलती हैं। लेकिन इसका अब उपाय क्या है, तो इसके लिए दूसरी चीज़ आई है, वो क्या है आपका grade separated intersection. Grade separated intersection क्या होता है, जहां पे डिफरेंट ग्रेड पे यानी डिफरेंट लेवल पे आपका ट्रैफिक फ्लो हो रहा होता है। ग्रेड मतलब आपका ग्रेडियंट, एक आपका इस लेवल पे ट्रैफिक फ्लो हो रहा है, दूसरा आपका इस लेवल पे ट्रैफिक फ्लो हो रहा है, तो इन दोनों के लेवल में डिफरेंस है, इसी को हम बोलते हैं लेवल डिफरेंस, या फिर आप इसी को बोल सकते हैं ग्रेडियंट। दोनों के दोनों ट्रैफिक हैं वो आपके डिफरेंट ग्रेडियंट पे यानी डिफरेंट लेवल्स पे आपको फ्लो हो रहे होते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ग्रेड सेपरेटेड इंटरसेक्शन बोलते हैं। अब होता क्या है, जैसे नॉर्मली आपका एक रोड ये जा रहा है, दूसरा रोड आपका ये आएगा, तो दोनों आपस में भिड़ जाएंगे, तो वो तो आपका नॉर्मल वही हो जाएगा पहले वाला कि इंटरसेक्शन एट सेम ग्रेड। लेकिन इसमें हम क्या करते हैं कि एक रोड आपका कोई ये आ रहा है, तो अब ये जो दूसरा रोड आएगा या तो हम इसके ऊपर से निकाल देंगे, या फिर जो दूसरा रोड आ रहा है उसको हम या फिर इसके नीचे से निकाल देंगे। अब ये चीज, अब ये वाला जो रोड है वो इसके ऊपर से कैसे निकलेगा, नीचे से कैसे निकलेगा, इसके लिए स्ट्रक्चर बनाया जाता है, और जो ये स्ट्रक्चर बनता है उसी को भाई साहब हम क्या बोलते हैं, ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर। तो ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर कुछ नहीं होता है, बस डिफरेंट लेवल पे ट्रैफिक को फ्लो कराने के लिए जो हमारे स्ट्रक्चर बनते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर बोलते हैं। अब ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर बनाने से क्या होता है कि जो आपकी ट्रैफिक की समस्या है वो आपकी खत्म हो रही होती है, जो आपको घंटों तो नहीं लेकिन मिनटों खड़े होकर जो आपका वेट करना पड़ता है, आप लेट हो रहे होते हैं, लाल पीली हरी बत्ती हो रही होती है, उससे आप फ्री हो जाते हैं। तो ये हमारा ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर होता है। और ये कितने टाइप का होता है, तो जो आपके ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर होते हैं वो आपके कई टाइप्स के होते हैं। जैसे आपने अंडरपास का नाम सुना होगा, आपने ओवरपास का नाम सुना होगा जिसको आप फ्लाईओवर बोलते हैं, आपने रेलवे की बात की जाए तो उसमें आपने आरओबी, आरयूबी का नाम सुना होगा। ये सब आपके ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर होते हैं। यदि आप road, highway, expressway, bridges, underpass, flyover में ऑनलाइन और ऑफलाइन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल रहा होगा, उस पर जाके आप इंक्वायरी कर सकते हैं और पता कर सकते हैं कि नया बैच कब से स्टार्ट हो रहा है। तो उसमें मैं पर्सनली आके आपको सिखा रहा हूँ कि रोड, हाईवे, ब्रिजेस और फ्लाईओवर का काम कैसे किया जाता है। बस अब अपने मुद्दे की तरफ चलते हैं। तो जैसा कि हम बात कर रहे थे कि जो आपके अंडरपास होते हैं, जो आपके ओवरपास होते हैं जिसको आप फ्लाईओवर बोलते हैं, या फिर आपके आरओबी, आरयूबी होते हैं, तो ये सब आपके ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर होते हैं। इसको आप ब्रिज नहीं बोल सकते हैं। जो आपका ब्रिज होता है वो आपका नेचुरल ऑब्स्टिकल्स के ऊपर बनता है, वो आपका क्रॉस ड्रेनेज स्ट्रक्चर होता है, वो आपकी वाटर को पास करने के लिए बनाया जाता है, फिर किसी डीप वैली के ऊपर बनाया जाता है। लेकिन ये सब आपके ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर होते हैं जो कि डिफरेंट लेवल पे ट्रैफिक को फ्लो कराने के लिए यूज कर रहे होते हैं। अगर आप इनके बारे में डिटेल में सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन बताइए, तो हम आपके लिए अंडरपासेस, ओवरपासेस, फ्लाईओवर, आरओबी और आरयूबी के लिए भी वीडियो बना रहे होंगे। लेकिन अभी मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे ब्रीफ कर देता हूँ।
अंडरपास क्या होता है? अंडरपास में आप देखेंगे कि जैसे इस तरह से कोई आपका हाईवे जा रहा है, अब इसके नीचे से कोई आपको रोड पास करानी है तो इसके लिए जो स्ट्रक्चर बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे? अंडरपास। और अंडरपास भी कई तरह के होते हैं, आपका व्हीकुलर अंडरपास होता है, लाइट व्हीकुलर अंडरपास होता है, स्मॉल व्हीकुलर अंडरपास होता है, और इसके साथ साथ आप देखेंगे तो आपका कैटल अंडरपास भी होता है। तो इतने तरह के आपको अंडरपास देखने को मिल रहे होते हैं। अगर मैं थोड़ा सा और ब्रीफ करूं तो जो आपके ओवरपास होते हैं, अरे भाई ओवरपास को ही हम Flyover बोलते हैं, तो इसमें कंफ्यूजन में नहीं रहना है। अब Flyover क्या होता है कि जैसे आपका इस तरह से कोई हाईवे जा रहा है, अब इसके ऊपर से हमें कोई एक्सप्रेसवे पास कराना है तो इसके लिए जो आपका स्ट्रक्चर बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे? ओवरपास। अदरवाइज आप इसको Flyover भी बोल सकते हैं। तो ओवरपास में भी आपको Flyover देखने को मिल सकता है। आपके कैटल ओवरपास भी होते हैं जिसके ऊपर से आपके जानवर, वाइल्ड लाइफ आपकी पास हो रही होती है। इसके बाद देखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपका आरओबी, आरयूबी। अब आरओबी क्या होता है? रोड ओवर ब्रिज। आरयूबी क्या होता है? रोड अंडर ब्रिज, जो कि आपको रेलवे लाइंस में देखने को मिलता है। आपने आज के 10-15 साल पहले देखा होगा, जब आप कभी ट्रेन से ट्रैवल करते होंगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे बहुत सारे फाटक होते हैं, जो आपकी रेलवे लाइन होती है तो उस रेलवे लाइन पे आपको बहुत सारे फाटक देखने को मिलते थे। जब आपकी ट्रेन पास होती थी तो उस समय वो फाटक गिरा दिए जाते थे और आपका जो ट्रैफिक है वहाँ पे रुक जाता था, तो वहाँ पे आपका टाइम वेस्ट हो रहा होता था, जाम लग रहा होता था। लेकिन आज के समय में ये सारी प्रॉब्लम ऑलमोस्ट आपकी सॉल्व हो गई है। तो जितनी भी रेलवे लाइन है जहाँ पे आपकी क्रॉसिंग है वहाँ पे या तो आपका आरओबी बना दिया गया है या तो आपके आरयूबी बना दिए गए हैं। तो ये भी आपका एक ग्रेड सेपरेटेड स्ट्रक्चर का पार्ट है। यहाँ पे भी आपका डिफरेंट लेवल पे आपका ट्रैफिक फ्लो हो रहा होता है। तो आरयूबी क्या होता है? रोड अंडर ब्रिज। इस तरह से आपका कोई रेलवे लाइन जा रहा है, इसके नीचे से हम अगर कोई रोड पास करा देते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं? आपका रोड अंडर ब्रिज। तो यहाँ पे भी देखेंगे डिफरेंट लेवल पे आपका ट्रैफिक फ्लो हो रहा है। दूसरा क्या होता है? हमारा रोड ओवर ब्रिज होता है। रोड ओवर ब्रिज में क्या होता है कि इस तरह से कोई आपकी रेलवे लाइन जा रही है, अब इसके ऊपर से हमें किसी हाईवे को या फिर कि, किसी एक्सप्रेसवे को पास कराना है तो इसके लिए जो स्ट्रक्चर बनेगा उसको हम क्या बोलते हैं? रोड ओवर ब्रिज, जो कि आपको किसी भी रेलवे लाइन के आसपास आपको देखने को मिल रहा होगा। तो ये सारी चीज़ें जो कि मैंने आपको समझाने की कोशिश की। अब एक वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा नहीं समझा सकता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि इस तरह के हम और भी वीडियो बनाएं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में अपना प्यार दिखाइए। तो बस इस वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then keep learning and keep exploring. Thank you so much.